असलम लेकम वीवर्स आज मैं आपको पताने जा रही हूं बलाई से गी कैसे त्यार करते हैं उसके लिए मैंने एक जग बलाई कटे की थी जब मैं दूद गरम करती थी तो उसके उपर से उतार के रख दे ती यह इसमें मैंने फ्राइपैन में वह एक जग बलाई एड़ करके चूले पर रख दी है और इसमें मैंने एड़ किया है वन टेबल स्पून आटा और यह 15 से 20 मिंट में गी बन कर त्यार हो जाता है आप देखेंगे यह मैंने चूले पर रखा और अब इसको 15 से 20 मिंट के लिए बनने के लिए चूले पर छोड़ दूँगी अब 15 से 20 मिंट देखेंगे यह कितना जबर्दस गी बनकर त्यार हो जाता है यह देखें वीवर्स यह हमारा गी कितना जबर्दस बनकर त्यार हो चुका है अब इसको मैं चैवाली छनी से निकाल कर आपको त्खाऊंगी और पताऊंगी कि यह कितना गी निकला है यह देखें मैंने इसमें गी निकाल लिये और ये तकरीबन एक जग में से तकरीबन वन केजी निकाला है और ये जो लिक्स्चर बच्चा है इसमें से इसको भी में बेस्ट नहीं करूँगी इसमें इसको आपको मैं हलवा बनाकर दिखाती हूँ इसको अब मैंने चूले पे रखा और इसमें आड़ करूँगी अब मैं 2 डेबल स्पून चीनी और यह इसको पांच मिंट के लिए मैं पूनूगी इसको मैंने पूर टेबल स्पून शीनी डाल के बून लिया है और यह देखें कितना जबरदस हलवा क्यार हो चुका है अब मैं इसको डिशोट कर दिया है यह देखें यह हलवा भी बहुत जबरदस्त है अगर आपको मेरी यह टीपस अच्छी लगए तो प्लीज इसको लाइ झाल